हेलो फ्रेंट्स वेलकम वन आयमी चैमिस्ट और एक पहली बार यूटूब में आने वाला है आई टी जैम की डीटेल सोलूशन लास्ट थी त्री यार्स की जितने भी पेपर्स है वो सारे तुम लोगों डीटेल्स एक्जैक्ली सारे कोश्चन की डीटेल सोलूशन तुम यू वीडियो आएगा तो सबसे पहले तुमको नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो चलो स्टार्ट करते हैं आई टीजैम की जो कोश्चन नुमर वान है यहां से जो कोश्चन नुमर वान मेंशन है एरिंज दा फॉल्लूइंग इन डीक्रीजिंग और अप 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 दा हाई देखो एसिडीटी मतब क्या है एसिडीटी मतब अप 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 इसके बाद दूसरे कॉंपोंड को लिखेंगे चाहिए यह रिख रहे है यह सारे कॉंपोंड की हाइशन है उनकी बेशीकली क्या है स्टेभिलिटी देखने है दो इस्टेभिलिटी तिसरे कॉंपोंड को मैं लिख रहो पार अब और लास्ट वान सीज़ी और सारे हाइडूसिन को मार करने जो कांसी कांसी हाइडूसिन बोला गया देखो यह वाहा हाइडूसिन यह वाला और मुझे क्या मिलका हटा दिया इसका हटा दिया और इसका भी हटा दिया तो मुझे मिलेगा क्या मुझे मिलेगा यहां पर है भी आपे स्ट्र बिदीग देगा है नेके आटीप होगा उसका एक नेकेट्विद्वे जाए गरेगा storing Spirit लेक्ट्रोएं अर्श कालिन ग्रूवह सबसे जण सबसे जsecर चीर that's तरह का चाहला । वाला इसका वाला कि सबसे जादा होगा तो न हम edo का सबसे जादा हो थे वेतलों कैसे इसलों क्कालों 2 अब है पूर को दिए अब है जो much का होगा 1 2 3 में अभी तुम देखो जो 2 की नेगेटिव चार्ज है ये दोनों साइब रिजोनेंस कर सकता है ठीक है अभी 3 का जो नेगेटिव चार्ज है वह भी दोनों साइब रिजोनेंस कर सकता है बढ़ेकर फिबी मुझे प्रीशा जाए ए और 2 और 3 में कौन अच्छे से रिजोनेंस करेगा 2 या 3 में तो एंसर आजाएगा 3 में क्योंकि 3 में क्या प्रब्लेम है 3 में देखो इस साइट की जो ऑक्सिजन है यह भी इदर से क्रॉस रिजोनेंस करेगा और क्रॉस रिजोनेंस करने से जो 3 का जो रिजोनेंस पावर है यह उतना ज्यादा एफेक्टिव नहीं होने वाला है तो किसका आगए आ जाएगा 4 के बाद 2 का देना आ जाएगा 3 का और 1 का सबसे लास्ट आ जाएगा तो मैं आगए देखोंगा 4 2 3 1 4 2 3 1 ए जो तुमारा ओप्शन है यह तुमारा बी में तो मेरा इसका जो एंसर बन जाएगा एंसर क्या बन जाएगा answer बन जाएगा 1B बिल्कुल अच्छा question था यहाँ पर मुझे क्या देखना था मुझे resonance concept की अपलाई करना था जहाँ पर अच्छे से resonance होगा वो क्या होगा? वो उसकी conjugate बेर जाधा stable होगा और conjugate बेर जाधा stable होगा तो SETB भी जाधा होगा तो बहुत easy question था I think सब कोई समझा आगया ठीक है? तो चलो next question में हम लोग जाते हैं चलो, this is the next question For the reaction shown below If the concentration of KCN is increased 4 times, the rate of the reaction will be अगर मैं मैं reactant को देखूंगा इसकी concentration को मैं 4 times करूंगा ठीक है? यह जो KCN है किसकी concentration? KCN की concentration तो मेरा जो reaction rate कितने times होगा? यह पूछा है KCN 4 times तो अभी अगर इस reaction को देखो गे reaction कैसे होगा? यह जो chlorine है अगर तुम इस chlorine को देखो गे एक chlorine अगर release हो जाएगा तो मुझे कुछ इस तरह का एक कार्बोगटन मिलेगा जो क्या एक 3 degree कार्बोगटन है? क्या है? मुझे एक ऐसे कार्बोगटन मिलेगा जो बिसिकल एक 3 degree कार्बोगटन है 3 degree कार्बोगटन क्या करेगा? SN1 करेगा उसके साथ साथ तुम देखो इसका बेंजीन से resonance stability भी है तो यह जो कार्बोगटन है highly stable है तो क्या करेगा? पहले step में तुमारा इसे कार्बोगटन फर्म होगा दूसरे step में क्या होगा? तुमारे जो cn- है cn- क्या करेगा यहां पर? इस कार्बोगटन में अटक करेगा और तुमारे प्रोडक्ट बना देगा और जो एक कार्बोगटन फोर्मेशन स्टेप है first step, that is the RD step जो reaction rate है वो किस के उपर dependent है वो dependent है तुम्हारा इस RD step या rate determining step के उपर तो अभी क्या है यह SN1 reaction है तो rate determining करेगा first step के उपर तो यहां पर question में बोला गाए casean increase four times अभी casean की involvement कहां पर हो रहा है second step में casean की involvement कहां पर हो रहा है second step मतब तो RD step के साथ casean की कोई relation नहीं है इसका मतब casean को मैं four times करूँ या ten times करू reaction rate को कोई भी changes नहीं कर सकता है मतब यहां पर क्या होगा अगर मैं casean की rate को increase भी करूँगा देर मेरा क्या होगा अनफिक्टेट रहेगा क्योंकि rate की उपर reaction rate की उपर यहां पर कोई असर नहीं दिखा पाएगा casean की involvement यहां पर RD step में नहीं हो रहा है तो इसी reason के लिए यह क्या हो जाएगा तो वारा answer C और बन जाएगा और अनफिक्टेट तो बहुत बढ़िया question था बहुत easy question भी था ठीक है जिसको हम लोग देखकर ही question को solve करते हैं और अगर यहां पे SN2 हो जाता सब उस SN2 हो गया तब मेरा casean की उपर dipend कर रहेगा तब मेरा four times हो सकता है पर यहां में mechanism SN1 था इसलिए क्या हो जाएगा unaffected बहुत easy question था चलो next question में हम लोग चाहते हैं बिंजल क्लूराइट इस रियक्टेट वी डिफरें नुख्लिफिलिक नुख्लिफाइस सोन बिलो एलिंग दिन इन दे डिक्रेसिंग ओर अडर अग्रियाक्टिविटी इस चारो नुख्लिफाइल गीवेन है तो इनकी रियक्टिविटी ओर मुझे बताना है कौलसा अच् दो यह जो कोश्चिन था इत्ज्ठ की इस कोश्चन में निक्षेस कोश्चन में यहाँ पर जो एन्सर बता लिया था देखो एक ओ फ— Nor Спасибо प्रुष मांस और सीशलिण मायिन इनको देखा जै तो नूक्लियूफारी मतलब क्या है, इलेक्ट्रोन रीच, कौन कितना जादा इलेक्ट्रोन रीच, जो जितना जादा इलेक्ट्रोन रीच होगा, क्या होगा, वो अतने अच्छे से इलेक्ट्रोन प्रोवाइट कर सकता है, और वो क्या होगा, अच्छा नूक्लियूफारी ब बन चुका है क्या बन चुका है इलेक्ट्रॉन रीज और अगर अच्छे से इलेक्ट्रॉन रीज बन जाएगा तो ओ माइनस क्या चालेगा अच्छे से डोनेट कर पाएगा तो न्यूक्लियो फिलिसिटी क्या होगा न्यूक्लियो फिलिसिटी भी इंक्रीस हो जाएगा इसका मुलब CH3O- का क्या होगा सबसे जाधा होगा देन किसका होगा देन होगा OH- उसके बाद अगर PHO- और CH3CO- की बात किया जाए देखो अगर मैं CH3CO- को दिखूंगा यह मैंना CH3CO- है और और मैं रिक यह मैंना फिन ओक्साइड आए ठीक है अभी देखो यह दोनों ही तुमाला रेजोनेंस करेंगा यह वाला भी बिंजिन बिंग में जा रहा है और यह वाला भी रेजोनेंस करेंगा बड़ यहां पर बात है कौन अच्छे से रेजोनेंस करेंगा जो अच्छे से रेजोनेंस करेंगा वो क्या करेंगा अपना इलेक्ट्रॉन को खुद सेल्प में ही अपने रेजोनेंस में यूज कर देगा वो कोई दूसरे कॉंपाउंड को डोनेट नहीं कर सकता है और अकर पाइगा। तो उसका नुक्ला-फाल फेस सो नहीं होगा। तो उसक ant BA के सुना च्छी से सो नहीं होगा। थी और बादने कुझे। तुम्हारे पास टो इलेक्ट्रण आए उसको डॉनेट करना होगा। तुम्हारे पास इससे ऐस से कोई फन reception को डॉनेट करोगे। कि अभी दोनों का इलेक्टरन अपना रेजोनेंस में इनवर्फ हो चुका ही अगर रेजोनेंस को देखूंगा जो कहां पर effective resonance है ते फीन ओक्साइड आयन में भी resonance रहा है यहां पर यह वाला जो resonance हो रहाए तो हम लोग हमेशा क्या करते है, equivalent resonating structure को जाधा priority देते है, इस non-one resonance से, इसलिए यह वारा जो 4 का resonance है, C-C-O-, इसका क्या है, एक completely अपना जो electron है, और resonance में involved हो चुका है, क्योंकि equivalent resonance structure हो रहा है, तो एक क्या करेगा, less nucleophile होगा, उधर pH-, इहां पर भी resonance हो रहा है, पर एक क्या करेगा, कुछ हद तक donate कर सकता है, पर यह वाला बिल्कुल नहीं donate करेगा, क्योंकि due to equivalent resonance structure, तो क्योंकि equivalent resonance structure बहुत ही powerful होता है, normal resonance से, तो इसलिए क्या हो गया, pH- को आगे रख दिया, और CACCO- को पीछे रख दिया, तकि CACCO- क्या हुआ, complete resonance में involved होने के कारण से, इसका क्या हुआ, nuclear ferocity है, वो बहुत ज़्यादा decrease हो चुका है, तो मेरे answer क्या बन चुका है, answer बन चुका है, ए, CACCO-, OH-, pH-, और CACCW-, तेर, बहुत ही बढ़िया कुश्चन था, next question, the rate of nitrogen of the following aromatic compound decrease in the order, मुझे कुछ aromatic compound given है, benzene, pyridine, thyle, peanut, toluene, तो मुझे बताने गया है, जो nitrogen की order क्या होगा, अब इनाइटरिशन में क्या होता है, विसे कलिए nitrogen में होता क्या है, तेखो, nitrogen में होता क्या है, तुमारे concentrated HNO3, और H2SO4, इन दोनों की reaction से, तुमारा formation होता है, NO2+, nitrogenium, जो linear structure होता है, और इस NO2+, को, जो जल्दी से अटक करेगा, बेंजीन, पिरिडीन, थायोपीन और टॉलूइन, जो जल्दी-जल्दी से NO2+, को अटक करेगा, वो क्या हो जाएगा, वो उपने अच्छे से nitrogen करेगा, अभी क्या है, एक electrophile है, अभी इलेक्ट्रोफाइल को कौन अच्छे से अटक कर सकता है, इक nucleophile, तो basically मेरा question क्या है, जो बेंजीन, पिरिडीन, थायोपीन और टॉलूइन में, कौन सबसे अच्छा nucleophile है, which one is the better nucleophile, जो अच्छा nucleophile होगा, वो क्या करेगा, तो जल्दी से अटक करेगा, और जल्दी से इसको अटक करेगा, तो क्या होगा, उसका rate जारा हो जाएगा, तो अगर मैं सब की structure को लिखूंगा, बेंजी, टॉलूइन, थायोपी, और फिरिटी, ए जो structure है, अभी तेको यह जो, मीथाई है ना, मीथाईल की क्या कर रहा हो, तो इलेक्ट्रों पूस कर रहा है, प्लासाई एफेक्ट भी हो रहा है, एस वर आज हाईपर कॉन्जूगेशन भी हो रहा है, तो प्लासाई effect and hyperconjugation ने दोनों effect के लिए क्या हो चुका है methyl की जो री है ना methyl इल्पूस करने के करण से यह जो बेंगीन की जो री है यह ज्यादा electron rich हो गया है और अगर जादा electron rich होगा हो क्या करेगा जल्दी जल्दी अटक करेगा और nitrogen NO2 product बना देगा मतब toluid जो है यहाँ पर सबसे अच्छे से best reactivity show करेगा क्योंकि यहाँ पर क्या करेगा electron push करने के लिए benzene ring जादा electron rich बन रहा है तो यह क्या करेगा जल्दी जल्दी elliptophilic substitution करेगा मतब toluid जाना करेगा मतब देखो 4 जो है 4 सबसे fast reaction करेगा देखो 4 fast only option A में है मतलब इसको देखकर ही मैं answer A बता सकता हो comment कर सकता हूँ अब अगर मैं इसको और भी अच्छे से explain करूंगा बाकी parameter को भी तेको इसका तो मेरा tolerance सबसे आगया आगया अभी एकर बाकी तीनों में देखा जाए तो हमेसा याद रखना ही जो तुमारा पीरीडीन होता है पीरीडीन इस equivalent तो नाइट्रोबेंजी नाइट्रोबेंजीन क्या करता है ये नाइट्रोबेंजीन क्या करता है इलेक्ट्रोन को विद्रोग कर लेता है इलेक्ट्रोन विद्रोग होता है तो क्या होता है इलेक्ट्रोन को विद्रोग करेगा तो रिंग क सिमिलेयर बात क्या होता है इस पीरिदीन के लिए रेखा जाता है पीरिदीन भी क्या होता है एक हाईरी इलेक्ट्रोन डेफिशन्ट हो जाता है क्योंकि यहां पर जो हेट्रोसाइकलिक नाइट्रोसन है ना इसकी प्रेजन्स होने के कारण से जो पीरिदीन है एक नाइट्रो हमेंसा क्या होता है लिस्ट रियक्टिव होता है लिस्ट रियक्टिव होता है लिस्ट रियक्टिव होता है तो इसके पीरिडिन सबसे लास्ट में जाए इसलिए देखो पीरिडिन जो है तू यहां पर सबसे लास्ट में है एंसर वान में ठीक है तू यहां पर सबसे लास्ट के सकते हिर्ज हेले से यह ओधने थैडिय। कि यहां होता है। शर्फर पर हysis में नहीं होता है। होने कारण से यहां पर इलेक्ट्रोन डेंसीटी इलेक्ट्रोन रीच बहुत जादा होता है तो बेंजीन के पास रेजोनेंस इनची होता है 36 और थायोपीन के 26 इसलिए क्या होता है बेंजीन बहुत ही जल्दी से क्या करता है इनाइटेशन करता है तो क्यों जादा इलेक्ट् बीन आया तीन और लार्स्ट में देखो तुम्हारा पीरी दीन आ चुका है तो एंसर क्या बन चुका है एंसर बन गया एग नेट्स्ट्ट्ट्ट्रम्हारा प्रॉद्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्थ और इसकी ब्रॉमिनेशन क्या जा रहा है तो देखो एकदम इसी कोश्चन था तुम्हारा जो कॉंपाउंड है न कि यह तुम्हारा 1,3 ब्यूटेट आई है ठीक है तो यहाँ पर अगर ब्रोमीनेशन दूंगा ब्र प्रोमीनेशन करूंगा तो क्या होगा यह वाला बन इधर गिरेगा इसको निकल लेगा और यह वाला बन इधर हो जाएगा तो यहाँ पर क्या बनेगा एक ऐसे ब्रिच ब्रोमोनियम आईट स्फॉर्मिशन करेगा अभी जो ब्रॉमीन को रिलीस कर दिय गया था इस नेक एट की करने के बाद अगर यहां पर अटक करेगा जो तुम्हारा प्रोड़क्ट बनेगा ऐसे प्रोड़क्ट बना देगा ठीक है मतलब जो तुम्हारा एंसर एंसर कहां पर आ रहा है यह वाल एंसर ऐसे कोई एंसर आइंसर नहीं है है क्या अगर यह वियर माइनस तुम्हारा इस पोजिशन में अटक करेगा इस एस पीटू में यह वाला बॉन इधर जाएगा और यह वाला बॉन इधर से तूट जाएगा तब मेरा जो प्रोड़क्ट बनेगा ब्रोमीन ब्रोलीन इतो तुम्हारा एंसर कहां पर एंसर दी में है तुझ यहां पर एक ही साइट से अटक करा गया क्योंकि यह वाला साइट का प्रोड़क्ट इवन नहीं है और यह वाला प्रोड़क्टिफ फॉर्मेशन होगा क्योंकि इसकी जो डॉबल बॉंड है ना बहुत ही अच्या कुशन था गन नहीं है तो बहुत ही अच्या कुशन था टीक है एक दम बेसिक रियक्शन था नेक्स कोश्चन में अगर जाएंगे वह वाला कोश्चन थोरा कॉंट्रोबर्सियल कोश्चन था क्या यहां पर आइसोटोब क्या फियर बता हो एक आइसोटोब है अदिक है कॉमेंट्स कॉनसी रियक्शन में यूसे घ्यक्षटार धा यून जो आइसटोप है ऐडलीन-131 ठीक है वो आइसटोप थाउडीन, तो आइसटोप रेडियोएक्टिव आइसटोप आइसटोप आइसटो इन इन एकटॉल वास्ताइब बाई इसको अच्छे से देखो नेको पहले मुझे जानना पर घ्यारोट टीजिशन रेसिमाइज़ेशन न तो पहले पहले मुझे जानना पर हो आप इस रीजिमाइज़ेशन क्या होता है 50 पर्षेण और 50% 50% R 50% A 50% D 50% A इन सब को हम लोग क्या होता है रिसी माचेश्य हम बहुता है तो अधर इस कोश्चन को अच्छे से देखो यहां पर क्या हुआ है सबोस्थ मैंने हाप मोलब हाप मोलब इसको ले रहा हुआ हो मेरी स्टार्टिंग मेट्रियल को तो आयोडीन क्या करेगा हाप मोल के साथ रियक्शन चरेगा करने के बाद मेरा क्या होगा हाप मोलब प्रोडाक्ट बना देगा इसका मतलब सबोस्थ मेरा आर है तो आई स्टार यहां पर डियक्ट करने के बाद आई स्टार यहां पर आ चुका है तो अभी विसिकल यह क्या म हो रहा है अगर तो मेकानिजम को अच्छे से देखो गई है यहां पे क्या हो रहा है वोले तो यह वाला सभूस मेरा आ रहे है ठीक है आयोगी यहां पर अटक करने के बाद आई को निकाल दिया और आई स्टर आ गया मतलब यह क्या हो गया एस बन जाएगा बिसिकलिए अगर यह तंब अच्छे से देखोगे यह तमारा एक असन तू मेक जब हो रहा है ठीक है भूद धन्द लग गया ने मेरा बहुत धन्द लग गया तो यहां पर आट से क्या हो गया एस में का बड़ हो चुका है ठीक है मतलब यह क्या हुए तो मेकानिजम है एसे टू मेकानिजम ह हो रहा है our compound is converted to ACE मतलब अगर ही हमें हापमुल तुम लोगे तो हाप cách होगा हापमुल अब तुमारा इस प्रोड़्थ में कॉन्वार्थ हो जाएगा तो एक हम हापमुल रहा है डिएक्टंट हापमोल products में confront हो रहा है मैंतलब गॉर्प्रेशचन इंकर्परेशन हो रहा है कि इंकर्परेशन कितना हो रहा है 50% हो रहा है 50% reactant is converted to 50% product और reactant और product मिलकरी क्या हो जा है तुम्हार रिसी वालेशन होगा 50-50 इसका मालब तुमारे जो इंकर्परेशन होगा मनलब जो convert होगा कितने पर्सें रियक्टन मनलब जो आर है वो कितने पर्सें एस में convert हो रहा है तो मैंने जितने रियक्टन लिया था उसकी 50% यहां पर convert हुआ मतलब जो incorporation हो रहा है वो क्या हो रहा है जो टोटाल component है उसके कितने पर्सें इंकर्परेशन हो रहा है इंकर्परेशन के भी जो आइस्टर वाला product कितने हो रहा है अगर टोटाल मेरा 1 है तो 1 से 50% जा रहा है मतलब जो मेरा incorporate हो रहा है तोटाल मतलब रेशिमाइज़िशन किया अचे धान से समझो रेशिमाइज़िशन क्या है 50% or 50% एस इं दोनों को मिला रेशिमाइज़िशन है ठीक है और इसके जो 50% एवाला आइसो माले जो एस वाला आइसो माले वो क्या है इंकर्परेटेट परड़ां था R और S मिलका तो यह रसी माज़िशन है, रसी माज़िशन मतलब को 100% अभी इसकी जो 50% कोई एक ISOMAR होका, यह तो R यह तो S और O वाला जो ISOMAR है, ओ क्या है, तुम्हारा इस इनकॉर्परेटेट प्रोड़ाट्ट, मतलब जो A ISDAR वाला प्रोड़ाट्ट इसके लिए तब INVERSION, ही को आड़ू क्या हो रहा है, हाव इंडू रसी माज़िशन, मतलब यहाँ पर एंसर क्या बन चुका है, एंसर बन चुका है, बहुती बढ़िया कोश्चन था, बट यहाँ पर स्टूरेट इस को देखका है, थोड़ा डर जाता है, और इसको थोड़ा प्रॉब्लेम फेल करते हैं, बड़ी एकदम ही जीता, इनवर्शन टोटाल, 50 आर 50 एस, और उसकी जो 50 पर्शन है, पोई एक आइसोमर है, जो तुमारा इस इनकॉर्परेट प्रोड़ाट है, तो यह एंसर क्या बन जाएगा, एंसर बन जाएगा B, बहुत अच्छा है, एक डियने है, एक डियने में क्या दिया गया है, हम लोग को B, O, H, होल्टू दिया जाए, एक प्रोड़ाट्ट P होगा, एक बड़ डियने में M, G, और H, गिवेन है, जिहाँ पे, P, O, 3, माइनस Q, उसके अंदर H, C, दिया जाएगा, R, S, प्रुगर, तो मुझे इन P, Q, और R, S को निकलना है, ठीक है, P, Q, R, S, तो अगर हम लोग यहाँ पर देखेंगे, डियने को, अगर तुम डियने को, क्या देखोगे, B, O, H, होल्टू दोगे, ना, तो यह क्या करता है, तो तुमारा बनाता है, नूक्लियो टाइट, क्या बनाता है, यह तुमारा इस न अंदर वियो इं छोड़़ थो, नूक्लियो टाइट, ठीक है, नूक्लियो टाइट मằलब क्या होता, नूक्लियो टाइट मलब होता, बेस, प्लाष,anim, सुगर, प्लाष,सुगर, इस पर यहाँ लिखात देखा है, बेस, लगला सुगर, प्लास, फॉस्टवित, मलब ऑपी यह PO4 3 माइनस, बेस प्लास सुगर प्लास फॉस्पेड, PO4 3 माइनस, ठीक है, यह नुक्लियो टाइड बनाता है, नुक्लियो टाइड मतब बेस, सुगर और फॉस्पेड इन तीनों की कॉंबिनेशन को नुक्लियो टाइड बोला जाता है, अभी DNA यह अंदर NGO गिवेल है, ठी नुक्लियो साइड, यह नुक्लियो साइड बनाया है, ठीक है, नुक्लियो साइड प्लास फॉस्पेड, अच्छे समझो, नुक्लियो टाइड इकोल टाइड इकोल टो क्या था, बेस, सुगर फॉस्पेड, अभी वहां से क्या हुआ है, फॉस्पेड को अलग किया जह, बेस और सुगर न तो अधो दो विए टो विएक तो अलग करके लिखाएं अभी एजो साइट नूक्लियो साइट नूक्लियो साइट तुम्हारा क्या है नुक्लियोसाइड के अंदर HCL दिया है तो क्या निकला है बोला गया है सुगर निकल गया है तो उसके साथ क्या होगा उसके साथ होगा पीरिमीडिन और पीरिन बेस क्या होगा यह बारा पीरिमीडिन और पीरिन पीरिमीडिन और पीरिन के बाथ Nucleotide विशेстрой लोग लिगा है तो वारा बेस, शुगर, दिकिक कॉंबिनेशन को नुउप्लियो साइड ब्ला जाते है अगाथ अंदर mg और heat और 2 दिया जा जाएगा उसको नुक्लियोसाइड बोला जाएगा ठीक हैं क्या हो लहाएगा नूक्लियोसाइड अब नुक्लिोसाइट क्या है? A, U, C, L, E, O ठीक है? नुक्लिोसाइट की स्पिलिंग गलत लिखा है यह क्या लिख गया रहे? भई? नुक्लिोसाइट A, U, C, L, E, O S, I, D नुक्लिोसाइट بنेगा ठीक है? यहाँ बे क्यू में क्या बनेगा? यह वाला Q में बन जाएगा नूकलियोसाइट, नूकलियोसाइट मतलब क्या है? नूकलियोसाइट मतलब बेस और सुगार है, अब इस नूकलियोसाइट को अगर ब्रेक किया जाएगा, तो पीरिमीडी और प्यूरिन बेस आ जाएगा, पीरिमीडी और प्यूरिन बेस, मतलब बेसिकली जो एंसर बन जाएगा ना एंसर बन जाएगा यहाँ पर जो एवाला डी वाला एकदम क्या था एक कोश्चन इसको सब लोग कॉपी कर लोग इजी कोश्चन था वीडियो को पॉस करो पॉस करगे सारे इसको नोट कर लो इसकोश्चन को देखा जाए तो क्या होगा प्रोड़ा एग नम इजी था देखो यहां पर वाटर क्या गरेगा यहां पर अटक करेगा क्या गरेगा एक अलगॉन को निकल देगा क्या होगा तुमारा जो एसीड है एसीड में तुमारा यह आईसोटोब जो ऑक्सीजन है वह आ जाएगा और इथानॉल रिलीस हो जाएगा तो ऐसे कोश्चन पर ऐसे कोश्चन ऐसे अंसर तुमारा ओप्शन बी में है ठीक है एसीड में तुमारा आईसोटोब ऑक्सीन आ जाएगा और उधर जाओगा तुमारा एथानॉल फॉर्मेशन हो जाएगा नेक्स्ट कोश्चन में हम लोग जाएगे प्रोड़ाट इन दा फॉल्विंग रियक्शन थोड़ा लेंदी है तो मुझे थोड़ा उंचा करना पर रहा है फ़कि इतने सारे उप्शन है ना वदो सारे कड़िया है तो थोड़ा इसको साइड कर रहा है यह मेरा कॉश्चन था इस कॉंपाउंड को बिसेकली क्या है मुझे रियक्शन कराना है अब यह कॉंपाउंड जो है एक स्पेशाल क्लास अब रियक्शन है जिसको बोला जाता है सिक्मा ट्रोपिक रियक्शन क्या बोला जाता है सिक्मा ट कि एक एक करेगा क्या गारेगा 3 से 3 अटक करेगा मतलब यह जो मेरा compound है ना यह जो मेरा compound है तो अगर इस compound को मैं अच्छे से दीखूंगा थीक है यह जो 3 और 3 पोजिशन है 3 2 3 क्या गड़ता है हमने इसा मेरा एक वाला बॉन क्या गड़ेगा यहां पर एक करेगा और यह वाला बॉन क्या गड़ेगा इधर आजाता है कि पर तो भेसिक लिए आने के बाद तुम्हें जो compound बनता है हुआ का कि एक दो तीन चार चार गार्वोन है इसकी मीडिल में एक मीडिल को छोड़कर एक मीडिल में डॉबल बॉन्ट है ऐसे प्रोडक्ट आ गया ठीक है ऐसे प्रोडक्ट आ गया तुम्हें ऐसे प्रोडक्ट कहां पर देखने को मिलेगा बोलो तो तुम अगर सारे option को देख लो, तुम्हारे जो answer D है न, यह वारा में तुम्हें मिलेगा, आज को इमें मिलना है क्या है, नहीं, D में नहीं, दूसरे option, D में तो mixing दिये गया है, D में नहीं हो, D में तो, इसारे option दिखा ही नहीं दे रहा था, अभी I think, तुम सब को दिखाए द अभी I think, सारे option दिखा दे रहे, अच्छा, अभी reaction खताम नहीं हुआ है, reaction खताम करते है, चलो, इसकी जो OH है, इसकी जो OH है, यह OH अगर इधार जा आएदा, और यह aromaticity रिगेन करेंगा, तो aromaticity रिगेन करने के बाद, जो basically तुम्हें compound मिल रहा है, तुम्हारे answer, C आचु करे C, तुम्हारे answer, C आचु करें, इसी कोशन, C आएगा, एक तम C आएगा, this is called 3-3 sigma topic, के रिखो, यहाँ पे तो अटाक हुआ है, यह वाला जो 3 का bond है, इस 3 bond क्या हुआ है, इस 3 को अटाक किया, 3-2-3 अटाक हुआ है, इसलिए क्या बोलता है, इसको 3-3 sigma topic, और जो bond break होता है, जो bond break होता है, जैसे यह वाला bond break हो है, जो bond break होता है, उसको हम लोग 1-1 बोलते है, क्या बोलता है, 1-1, 1-1 बोलता है, जहाँ पे अटाक करता है, 3-3 sigma topic, हम लोग की jam में 3-3 है, master's में जब जाओगे 3-2, 2-3 सब तुम्हें दिखाई देगा, jam में अभी तक हम लोगी 3-3 sigma topic ह है, जिसको इसका एक name reaction है, जिसको बोला जाता है, clayzen rearrangement, ठीक है, मेरी playlist में given है, महाँ पर जाका अभी तक जो name reaction नहीं देखाई तो उसको देख लेना, clayzen rearrangement, बहुत ही जादा question आता है, जहाँ हमें, match the ice electronic point of the amino acid, जो amino acids है, यहाँ पर ice electronic point को match करने बोलागे, अभी देखो, अगर मेरा, generally amino acids होता है, amino acids मेरा क्या होता है, एक neutral in nature होता है, amine or acid equal amount of है, तो इसको हम लोग neutral amino acid बोलते हैं, यहाँ पर थोड़ा acid हो गया, यहाँ थोड़ा क्या हो गया, acid बन चुका है, ठीक है, acid, और अगर, और अजार, last वाला देखा जाए, यहाँ पर NH2 देखो, दो है, ज्यादा NH2 ग्रूप है, पहले वाला देखो, NH2 और acid equal amount है, इसलिए neutral, second में देखो, acid group ज्यादा है, इसलिए acidic, और third में देखो, NH2 ग्रूप ज्यादा है, इसलिए that is the base, यह क्या हो गया, this is the base group, तो neutral मेरा कौन हुआ, neutral, neutral मेरा हुआ, और acidic हुआ, तो वाला, अभी देखो, कितना ज्यादा acidic होगा, acidity होने से, जो isolectronic point हो, क्या होगा, decrease करेगा, जैसे तुम अगर acidic होता है, तो pH value decrease होता है, तो similarly, यहाँ पर क्या होगा, isolect point decrease करेगा, मतलब acid के लिए 3 होगा, यहाँ पर सबसे कम है, तो acid के लिए 3 होगा, मतलब देखो, y के लिए 3, y के लिए 3 रेखो, y के लिए 3 only option, 1 में तुमें दिखाई दे रहा है, और कोई option में नहीं है, और की है क्या और कोई नहीं है बेस का क्या होगा? सबस्थे जादा होगा एसिद का अगर कम होगा तो बेस का जादा होगा तो बेस का क्या होगा? बेस का वान होगा मतलब जेट का देखो वान जेट का देखो वान यहाँ पे गिवेड में और जो मेडिल पे बचा है नीट्रल, नीट्रल का क्या हो जाएगा, 6.0 हो जाएगा, जो नीट्रल बचा है, तो X का 2, answer ए, क्या हुआ, एसीड का सबसे कम हुआ, बेस का सबसे ज़ादा हुआ, और नीट्रल क्या होगा, बीच में रहेगा, तो मेरा answer क्या बन चुका, एंसर एबन किया ते एकदम इजी कोश्चन था ए अम लों का आईटी जैम की जो पार्ट वान है 2005 की वो खतम हुआ 2005 की जो पार्ट टू है वो तुमारा आज आएगा चैनल में उसके लिए तुम्हें क्या होगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना पड़ेगा थैंक्यू सो म अच्छे से रहो हेल्दी रहो और बेश टेक क्यार एंड बबाएब